अगर आप भी मार्केट से खरीद के लाते हैं राइस ब्रान ऑयल या फिर सरसों का तेल तो हो जाइए सावधान। इन तेलों में मिलाया जाता है बहुत ही जहरीला केमिकल। तो कैसे पता करें कि आप लोग जो तेल इस्तेमाल कर रहे हो उसमें केमिकल है या नहीं, उसकी जानकारी देंगे ये।
तो देखिए यहाँ पे मेरे पास टेबल पे यहाँ पे तीन आपको ऑयल दिख रहे होंगे और तीनों का कलर आपको थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट दिख रहा होगा। सबसे पहले तो मैं ऑयल कौन कौन से ये आपको बताऊंगा। इसमें एक अच्छे कंपनी का मस्टर्ड ऑयल है, सरसों का तेल है, जो कि हम लोग अच्छा कंपनी मानते हैं इसको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक अच्छे कंपनी का ही राइस ब्रान ऑयल है, इसका कलर देख सकते हो आप लोग, ये राइस ब्रान है, अच्छे कंपनी का है। और यहाँ पे एक लोकल ब्रांड का सरसों का तेल है, मस्टर्ड ऑयल है, लेकिन ये कम दाम, सस्ते दाम वाला भी आता है ना मार्केट में, ये सस्ता वाला है, ये भी महंगा वाला है और ये भी महंगा वाला सरसों का तेल है, ठीक है। अब रही बात इन तीनों तेलों का लाइव हम लोग टेस्ट करने वाले हैं, जिससे आपको पता चलेगा इसमें मिलावटी किसमें कितना ज्यादा है, या फिर कितना मिलावटी है, किसमें कम मिलावटी है, या फिर तीनों में मिलावटी है, ये सारा चीजें आप लोगों को बताने वाला है। और इससे ये होगा क्या कि आप जो भी ऑयल घर पे यूज करते होगे, चाहे आप अच्छे कंपनी का यूज करो चाहे लोकल कंपनी का यूज करो, उसमें आपका मिलावटी है या नहीं वो चीजें आप चेक कर सकते हो। तो कंप्लीट वीडियो में आप लोग बने रहिए, पूरा डिटेल वीडियो होने वाला है, क्या चीज मिलावटी होता है, उस मिलावटी चीज को खाने से आपको क्या परेशानी हो सकती है, यानी क्या चीजें आप झेलना पड़ेगा आपको, ये सारा चीज बताएंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है, वीडियो का जरा सा भी आप लोगों को हेल्पफुल लगे तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करिएगा इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, ठीक है। तो देखिए बेसिकली यहाँ पे आप लोगों को लग रहा होगा कि सरसों का तेल है या फिर राइस ब्रान है, तो इन्होंने बॉटल या फिर पाउच को क्यों नहीं रखा है, यहाँ पे ग्लास के जार में क्यों रखा है। रीजन ये है कि मैं किसी भी कंपनी का नाम यहाँ पे नहीं लूंगा, आ, हो सकता है कि वीडियो में कुछ क्लेम वगैरह आ जाए। तो आप इसको देखने का बाद बस यही है कि आपको खुद ही जज करना है कि आप जो ऑयल यूज कर रहे हो वो आपके हेल्थ के लिए, आपके फैमिली के हेल्थ के लिए, आपके बेबीज के, बच्चे के, जो भी यूज कर रहे हैं सबके हेल्थ के लिए वो बेनिफिशियल है या फिर नहीं है। तो इस चीज को आप जज कर सकते हो इसे, ठीक है। उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो कि मार्केट से हमें ये ऑयल यूज करना है या फिर इसके ऑल्टरनेट कुछ ऑयल यूज करना है जो कि मिलावटी उसमें कम हो या फिर ना हो, ठीक है। अब देखिए इन तेलों में मिलावटी है या नहीं, इसको जानने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इन तीनों ग्लास को हमें फ्रीजर में लेके तीन घंटे के लिए इसको डालना है। अब आप क्या कर रहे हैं, आपके घर पे आप जो भी ऑयल यूज कर रहे हो, चाहे राइस ब्रान हो, चाहे मस्टर्ड ऑयल हो, कुछ भी, चाहे रिफाइंड ऑयल हो, अगर यूज कर रहे हो उसको आपको जांच करना है तो सिंपली क्या करना है, अगर बॉटल में है तो बॉटल को ही ले जाकर फ्रीजर में डाल दो तीन घंटे के लिए, अदरवाइज किसी भी छोटे बर्तन में ले लो, चेक ही करना है तो आप थोड़ा सा तेल भी ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। उसको लेके आप फ्रीजर में सिंपली तीन घंटे के लिए रख दो। तो अभी मैं इसको लेके अभी आ, मैं साढ़े आठ के करीब टाइम हो रहा है रात का, ठीक है। अब अब जो है ये तीनों मैं रखता हूँ फ्रीजर के अंदर उसके बाद ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह बारह बजे तक फिर से आप लोगों को इसका अपडेट दिखाएंगे, तीन घंटे साढ़े तीन घंटे के बाद क्या रिजल्ट आ रहा है, और आप लोग देख के शॉक्ड हो जाओगे, बिल्कुल शॉक्ड हो जाओगे आप लोग। तो बने रहिए वीडियो में, ले चल के रखते हैं इसको फ्रीजर के अंदर। तो अब देखिए इनको मैं फ्रीजर के अंदर सेट कर देता हूँ पूरे तीन से साढ़े तीन घंटे के लिए, तीनों बोट ग्लास को अपना। अब देखिए करीब साढ़े तीन घंटे बाद ये सारे तेल को मैंने निकाल के लेके आ चुके हैं। जैसे पहले हमने रखा था उसी तरह से रखे हैं। ये है हमारा महंगा कंपनी वाला, अच्छे कंपनी वाला जो हम लोग बोलते हैं, बोलने के लिए अच्छा कंपनी, उसका मस्टर्ड ऑयल। ये है अच्छी कंपनी वाले काफी पॉपुलर ब्रांड के राइस ब्रान ऑयल, और ये है हमारा लोकल कंपनी का, मतलब लोकल बना हुआ मस्टर्ड ऑयल, ठीक है। तीनों का कंडीशन आपके सामने है। एक चीज आप सभी को क्लियर कर दूं यहाँ पे, चाहे मस्टर्ड ऑयल हो चाहे राइस ब्रान ऑयल हो, अगर प्योर रहेगा तो कभी भी वो इस तरह से नहीं जमेगा। इस चीज को आप लोग लिख के ले लो, ठीक है, रिसर्च भी कर लो। प्योर मस्टर्ड ऑयल हो गया या फिर प्योर राइस ब्रान ऑयल हो गया, वो कभी जम नहीं सकता है। अब देखिए ये सारे जम गए, और देखिए यहाँ पे पंखे का नीचे इसका ऊपर का हालत देखिए किस तरह का हो गया ये, ठीक है। ये देखो किस तरह अब थोड़ा सा मेल्ट होने लगा है, काफी टाइट से जम गए थे एकदम मोमबत्ती की तरह, ये थोड़ा सा ढीला था, ठीक है ना। तो ये देखिए किस तरह से जम गया है। तो इन सभी ऑयल में पाम ऑयल इस्तेमाल किया जाता है मिक्स करने के लिए। अब पाम ऑयल क्या है? पाम ऑयल एकदम सस्ता मिलने वाला एक ऑयल है जो कि इन सभी चीजों में मिलावट किया जाता है, और जो पैकेजिंग फूड होता है ना उनको बनाने के लिए पाम ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। अब इतना सस्ते में जब लोगों को देना भी है तो पाम ऑयल का ही तो इस्तेमाल करेंगे ना। तो पाम ऑयल से बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, लाइक पेट का इशू हो जाता है, डिहाइड्रेशन हो जाता है, डाइजेशन में इशू आ जाता है, और सबसे बड़ा चीज है कैंसर का भी प्रॉब्लम हो सकता है पाम ऑयल से। तो पाम ऑयल का मिलावट किया जाता है इन सभी तेल में, ये आप लोगों ने देख लिया। अगर पाम ऑयल मिला है तभी जाके इस तरह से ये जमेगा, ठीक है। अभी इसको बाहर रख देंगे ना आधे घंटे के अंदर फिर ये नॉर्मल हो जाएगा, जैसा होता है वैसे ही रह जाएगा। तो पाम ऑयल जो है ये इंडोनेशिया में सबसे ज्यादा इसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन होता है, और इंडिया एक ऐसा इकलौता कंट्री है जो सबसे ज्यादा पाम ऑयल का इंपोर्ट करता है। और ऐसा नहीं <clears throat> इसको गवर्नमेंट ने कंप्लीटली लीगल कर रखा है, यानी कि गवर्नमेंट के प्रोसेस के थ्रू ये पाम ऑयल को इंडिया में इंपोर्ट किया जाता है, मिक्स करके लोगों को खिला पिला के कैंसर करो, ठीक है। तो समझ में आ रहा है ना ये क्या है। तो अब उससे आपको डिसाइड करना है कि आप जो घर पे ऑयल यूज कर रहे हो उसमें पाम ऑयल मिक्स है या फिर नहीं है। इस प्रोसेस को फॉलो करो, कुछ नहीं करना। तेल को लो, फ्रीजर में तीन साढ़े तीन घंटे के लिए रख दो, जम गया तो उसमें पाम ऑयल मिक्स है, नहीं जमा तो बिल्कुल ओके है, ठीक है ना। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली मार्केट का जो भी आप ऑयल लोगे, मैक्सिमम ऑयल में आपको पाम ऑयल मिलेगा ही। वो अब आपको रिसर्च करना है, फिर वो कंपनी उस तरह से फाइंड करना है जिसमें पाम ऑयल नहीं मिक्स करना है, नहीं मिक्स है, और उसी तेल को आपको यूज करना है और हेल्दी रहना है। तो I hope आप सभी को ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो जरा सा ही पसंद आया तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि जितने लोगों तक पहुंचे वो सभी लोग इसके बारे में जाने, क्योंकि ऑयल एक ऐसा चीज है ना भाई, हमारे day to day to day life में मतलब एवरी डे ये यूज होता है। अब देखो ये किस तरह का कंडीशन में, देखो ये क्या क्या केमिकल है यार इसमें। ये तो बिल्कुल सस्ता वाला सरसों का तेल था, देखो अब ये मेल्ट होने लगा तो किस तरह का इसका कलर आ गया, ये देखो। ये तो भाई काफ़ी पॉपुलर राइस ब्रान ऑयल, नाम नहीं लूंगा मैं, इसका ऊपर देखो क्या क्या केमिकल है। ये भी काफ़ी पॉपुलर है अपना सरसों का तेल। देखो ये तो थोड़ा सा ठीक कंडीशन लग रहा है इन दोनों का कंपैरिजन में। तो ये अब आप लोगों पर डिपेंड करना है, डिपेंड करता है कि आप लोग कैसे इसको इस्तेमाल करोगे। तो इस वीडियो को शेयर करो, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना, पेज को फॉलो जरूर करना। Thanks for watching.